दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है,
कठुआ में आठ साल की बच्ची से रेप और हत्या के मामले में सजा का ऐलान, तीन दोषियों को उम्र कैद। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के कठुआ में खानाबदोश समुदाय की आठ साल की बच्ची से रेप और उसकी हत्या के मामले में पठानकोट की विशेष अदालत ने छह आरोपियों को दोषी करार दिया है और सजा सुनाई है। पठानकोट की विशेष अदालत ने तीन दोषियों साजीराम, परवेश दोषी और दीपक खजूरिया को उम्र कैद की सजा सुनाई है। वहीं head constable Tilak Raj, assistant sub inspector Anand Dutta और special police officer Surendra Verma को पांच साल की सजा और पचास हजार रुपए का जुर्माना की सजा सुनाई गई है। कोर्ट ने मुख्य आरोपी मांझीराम के बेटे, जो कि सातवें आरोपी है, विशाल को बरी कर दिया है। मामले में बंद कमरे में हुई सुनवाई तीन जून को पूरी हुई थी। इस घटना में पूरे देश को हिला करके रख दिया था। पंद्रह पृष्ठों में आरोप पत्र के अनुसार पिछले साल 10 जनवरी 2018 को अगवा की गई आठ साल की बच्ची को कठुआ जिले के एक गांव के मंदिर में बंधक बनाकर रखा गया था और उसके साथ दुष्कर्म किया गया था और उसके बाद उसे जान से मार देने के बाद चार दिन तक उसे बेहोश रखा गया था। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर से करीबन 80 किलोमीटर और कठुआ से 30 किलोमीटर दूर पड़ोसी राज्य पंजाब के पठानकोट में जिला एवं सत्र अदालत ने पिछले सात जून को पहले सप्ताह के इस मामले की सुनवाई शुरू कर दी थी। उच्चतम न्यायालय ने इस मामले की सुनवाई जम्मू कश्मीर से बाहर किए जाने का आदेश दिया था। जिस लोगों को दोषी ठहराया गया है उनके गांव का सरपंच साजीराम, उसका नाबालिग भतीजा आनंद दत्ता और दो विशेष पुलिस अधिकारी दीपक खजूरिया और सुरेंद्र वर्मा शामिल थे। आपको बता दें कि कांस्टेबल तिलक राज और सब इंस्पेक्टर आनंद दत्ता को भी दोषी ठहराया गया है, जिसमें साजीराम से चार लाख रुपए के लिए और उसे सबूत नष्ट करने को कहा गया था। आपको बता दें कि कौन कौन दोषी है। साजीराम जो है वो मुख्य आरोपी है, Anand Dutta assistant sub inspector है, परवेश कुमार वो ग्राम प्रधान है, Deepak Khajuria special police officer है, सुरेंद्र वर्मा स्पेशल पुलिस ऑफिसर है, तिलक राज हेड कांस्टेबल है। इसके अलावा एक नाबालिग, इसकी सुनवाई कठुआ कोर्ट में हो रही है। साजीराम का बेटा विशाल जो है वो बरी हो चुका है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जियो ने 5G smartphone को लेकर के कर दिया बड़ा ऐलान। जी हां दोस्तों, जियो कंपनी ने सभी तरह के अपने ग्राहकों को सस्ती कीमत पर कई सारे प्रोडक्ट को उपलब्ध कराई है, लेकिन स्मार्टफोन की बात करें तो जियो ने अपने ग्राहकों के लिए सबसे सस्ता फोन भी उपलब्ध करा है। खबरों के अनुसार जियो के सभी ग्राहकों के लिए बहुत बड़ी खबर आ रही है। आपको यह जानकर के हैरानी होगी कि जियो कंपनी अपने ग्राहकों के लिए सबसे सस्ता स्मार्टफोन लाने की तैयारी में है। हाल ही में मुकेश अंबानी के स्वामित्व वाली रिलायंस ने अपने अगले 5G phone को लेकर के बड़ा ऐलान कर दिया है।
5G phone देखने में तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा और आपको यह काफी पसंद आएगा। जी हां दोस्तों, स्मार्टफोन के बारे में आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जियो ने यह ऐलान किया है कि कंपनी अप्रैल 2020 तक भारत में 5G सेवा के साथ अपना 5G smartphone भी लाएगी। यदि जियो 5G smartphone लाएगी तो अन्य कंपनियों को भी काफी टक्कर मिलेगी। कीमत के बारे में बताएं तो इस फोन की कीमत कम हो सकती है। वैसे कीमत के बारे में अभी तक कोई खबर नहीं आ रही है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इस स्मार्टफोन की कीमत ज्यादा नहीं होती है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पीओके में आतंकवादी कैंप बंद कर रहा है पाकिस्तान, सेना प्रमुख ने कहा है यह सत्यापित करने का कोई तरीका नहीं। जी हां दोस्तों, सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर पीओके में आतंकवादी कैंप को बंद करने की खबरों पर कहा है कि यह सत्यापित करने का कोई तरीका नहीं है कि पाकिस्तान ने आतंकवादी शिविरों को बंद कर दिया है या नहीं। सेना प्रमुख ने कहा है कि हम अपनी सीमाओं के साथ कड़ी निगरानी रखना जारी रखेंगे। इससे पहले खबर आई थी कि बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान अब दुनिया को यह बताने लगा है कि वह आतंकवादी कैंपों को बंद कर रहा है। बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद भारत की ओर से लगातार पाकिस्तान पर दबाव बनाया जा रहा था। ये सभी आतंकी अड्डे एलओसी के पास मौजूद थे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, किर्गिस्तान में दावत की मेज पर पहली बार रूबरू होंगे प्रधानमंत्री मोदी और imran khan. जी हां दोस्तों, मालदीव और श्रीलंका का द्विपक्षीय दौरा कर लौटे प्रधानमंत्री मोदी अब द्विपक्षीय मुलाकात का सिलसिला भी शुरू कर रहे हैं। सत्ता की दूसरी पारी का दूसरा सप्ताह खत्म होने से पहले प्रधानमंत्री मोदी शंघाई सहयोग संगठन के मंच पर नजर आएंगे। किर्गिस्तान में हो रहे एससीओ शिखर सम्मेलन के लिए मोदी बिश्केक जा रहे हैं। बिश्केक में ही प्रधानमंत्री मोदी का आमना सामना पाकिस्तान के प्रधानमंत्री imran khan से भी हो सकता है। रिश्तों में मौजूदा सूरत हाल दोनों नेताओं की ऐसी मुलाकात से बातचीत के किसी नए सिरे से शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है। मगर मेलजोल ठीक हुआ तो इससे संबंधों में तनाव कम करने का कोई गलियारा निकालने की संभावना जरूर बन सकती है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक भारत और पाकिस्तान के नेताओं के बीच एससीओ शिखर सम्मेलन की हाशिए पर फिलहाल किसी द्विपक्षीय समूह का कोई कार्यक्रम नहीं है और न ही किसी तरीके के औपचारिक भेंट का भी कोई कार्यक्रम है। मगर इस बीच कूटनीतिक संकेत के मुताबिक दोनों नेताओं के बीच आमना सामना होने पर दुआ सलाम या औपचारिक संवाद की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। दोनों नेताओं के रूबरू होने का पहला मौका होगा कि ऐसे में अगर दोनों नेताओं के आपस में बातचीत करने का भी अवसर होगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, युवराज सिंह ने संन्यास की घोषणा की। जी हां दोस्तों, करीब 19 वर्षों तक भारतीय फैंस के दिलों पर राज करने वाले स्टार क्रिकेटर युवराज सिंह ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। युवराज सिंह ने मुंबई के एक होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने संन्यास की घोषणा की है। इस दौरान युवराज के एक स्वीप भी पड़ी है। रिटायरमेंट स्वीप में युवराज सिंह ने अपने 19 साल के लंबे क्रिकेट करियर में पांच सबसे यादगार मैचों के बारे में बताया है, जिसमें से उन्होंने साल 2002 में इंग्लैंड के ऐतिहासिक लॉर्ड्स ग्राउंड में खेले गए नेट वेस्ट सीरीज का फाइनल का भी जिक्र सबसे पहले उन्होंने किया है। इस मैच में युवराज सिंह और मोहम्मद सैफ के अर्धशतकीय पारी खेल करके 325 रनों के लक्ष्य का सफलतापूर्वक पीछा किया था और भारत को खिताबी जीत दिलाई थी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अफगानिस्तान में इस्लामिक स्टेट का दबदबा बढ़ा, पश्चिमी देशों को खतरा। जी हाँ दोस्तों, इस्लामिक स्टेट सीरिया और इराक में अपना नियंत्रण खो चुका है, लेकिन अफगानिस्तान के उत्तर पूर्वी पहाड़ी इलाकों में यह समूह अपना प्रभाव बढ़ाते हुए नए लड़कों की भर्ती कर रहा है और अमेरिका तथा अन्य पश्चिमी देशों पर हमले की साजिश रच रहा है। अमेरिका और अफगान सुरक्षा अधिकारियों ने दावा किया है कि अफगानिस्तान में इस आतंकवादी समूह को तालिबान से भी बड़ा खतरा माना जा रहा है। इस आतंकवादी संगठन के सैन्य क्षमताओं को इजाफा किया है और अफगानिस्तान तथा विदेशों में नागरिकों को निशाना बनाने की अपनी रणनीति पर काफी काम कर रहा है। अफगानिस्तान स्थित एक अमेरिकी खुफिया अधिकारी ने बताया है कि राजधानी काबुल में हालिया हमले यूरोप और अमेरिका में किए जाने वाले बड़े हमले से पहले के अभ्यास की तरह है। पहचान गोपनीयता के आधार पर यह अधिकारी ने कहा है कि यह समूह अफगानिस्तान में हमारे वतन के लिए खतरा बनता जा रहा है। आईएसआईएस का फरमान है कि अमेरिका और यूरोप के हमले तो वो करेंगे और उसका वो लक्ष्य है, बस समय की बात है। आपको बता दें कि शुरुआती में आईएसआईएस के पास बहुत लड़के नहीं थे, लेकिन आज इसमें हजारों चरमपंथी जुड़ गए हैं। मध्य एशिया के साथ ही अरब देशों, भारत और बांग्लादेश के साथ ही चीन के उंगचुई के उस संगठन में जुड़ गए हैं। यह संगठन लंबे समय से पूर्वी नंगरहार प्रांत में वतन कायम रखते हुए हैं, लेकिन उत्तरी अफगानिस्तान के बाद के समय से पड़ोसी के कन्नार प्रांत में भी इसके मजबूत उपस्थिति बना रखी है।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, नवाज शरीफ के बाद पाकिस्तान में आसिफ अली जरदारी भी गिरफ्तार, भ्रष्टाचार का आरोप है। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान के शीर्ष भ्रष्टाचार निरोधक संस्था ने फर्जी बैंक खाता केस में पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी को उनके आवास से गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद उच्च न्यायालय की ओर से जरदारी और उसकी बहन फरियाल तालपुर की अग्रिम जमानत अवधि बढ़ाने की मांग करने वाली अर्जी खारिज कर दिए जाने के बाद कुछ ही समय के बाद राष्ट्रीय जवाबदेही ब्यूरो की एक टीम, जिसमें महिला सदस्य भी शामिल थी, पाकिस्तान पीपुल पार्टी के सह अध्यक्ष जरदारी को एफ आठ सेक्टर से गिरफ्तार कर लिया गया है। फर्जी बैंक खाता केस में जांच कर रहे एनएबी ने दोनों के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया था। यह मामला धन रखने और धन को पाकिस्तान से बाहर भेजने के लिए कथित फर्जी बैंक खाते के इस्तेमाल से जुड़ा हुआ है। एएनबी के अधिकारी के मुताबिक दोनों ने कथित फर्जी बैंक खाता के जरिए 15 करोड़ का लेन देन किया था।
फर्जी बैंक खाता के केस में धन शोधन के पहलू को लेकर के उच्चतम न्यायालय के आदेश के बाद एनएबी की ओर से जारी जांच के हिस्से के तौर पर जरदारी के खिलाफ इस मामले की कार्रवाई की जा रही है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, राष्ट्रपति शासन के बिना बंगाल में नहीं हो सकते निष्पक्ष चुनाव, congress नेता का बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, congress ने पश्चिम बंगाल में हिंसा और चुनाव पर हिंसा के प्रभाव को लेकर के एक तीर से दो निशान साधते हुए bjp तथा ममता बनर्जी पर वार किया है। congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा है कि पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के मुख्यमंत्री रहते हुए निष्पक्ष चुनाव संभव नहीं है। उन्होंने कहा है कि पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन होगा तभी निष्पक्ष चुनाव होंगे। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में हिंसा की खबरों पर बोलते हुए congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा है कि bjp और ममता बनर्जी के टीएमसी दोनों को जिम्मेदार ठहराया है। सीधे शब्दों में उन्होंने कहा है कि पश्चिम बंगाल में हिंसा के लिए bjp और टीएमसी ही जिम्मेदार है। आपको बता दें कि हाल ही में bjp और टीएमसी के कार्यकर्ताओं के बीच संघर्ष में चार लोगों की मारे जाने की खबर सामने आई थी। मरने वालों में तीन bjp के और एक टीएमसी के कार्यकर्ता बताए जा रहे थे। इससे पहले भी lok sabha चुनाव के दौरान पश्चिम बंगाल में हिंसा की घटनाएं होती रही है।